हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज मैं एक ऐसा चूर्ण बनाने वाली हूँ जिसके सेवन से सर से लेके पैर तक हर बीमारी का इलाज हम घर बैठे ही कर सकते हैं। और ये उन्हीं चीज़ों को हम यूज़ करेंगे जो हमारी किचन में मौजूद हैं। उन मसालों की बात कर रही हूँ जिनको हम यूज़ करके तरह तरह के खाने बनाते हैं। उन्हीं मसालों से हम एक ऐसा चूर्ण बनाएंगे जो बेहद ही फायदेमंद है, जिससे इतनी बीमारियों का इलाज हम घर बैठे कर सकते हैं जो आप सोच भी नहीं सकते। ये सिर्फ मैंने तीन मसाले ही लिए हैं, मेथी ली है, अजवाइन ली है और काली जीरी ली है। मेथी और अजवाइन तो आपको इजीली कहीं भी मिल जाएगी, बट ये जो काली जीरी है ये आपको सिर्फ पंसारी की शॉप पे या किसी ayurvedic की शॉप पे ही मिलेगी। ये इसको ढूंढना बहुत ही मुश्किल है, पर ये दो ठिकाने हैं, पंसारी की दुकान और ayurvedic की शॉप। यहाँ पे आपको इजीली ये काली जीरी मिल जाएगी। तो इन तीनों का मैं एक पाउडर तैयार करूंगी और इसका सेवन करने से इतने ज्यादा फायदे होंगे फ्रेंड्स। तो चलिए मैं आपको इनके फायदे गिनवा देती हूँ। गठिया रो, रोग, हड्डियां मजबूत होंगी, आंखों की रोशनी बढ़ेगी, जो हेयर फॉल होते हैं उनकी जगह पे नए बाल आएंगे और शाइन करेंगे बाल, मजबूत होंगे बाल, पुरानी सी पुरानी कब्ज से मुक्ति मिलेगी, जो ब्लड सर्कुलेशन है वो अच्छे से होगा, जो हार्ट जिनको हार्ट की प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम इससे बहुत जब मतलब काफी हद तक फायदा मिलेगा, हृदय क्षमता बढ़ेगी। जो हमेशा हम लेडीज को, हर किसी को थकान रहती है, थकान दूर होगी, स्मरण शक्ति, याददाश्त बढ़ेगी, कान का जो बहरापन होता है वो ठीक होगा, औरतों का जो बेडोल शरीर है वो सुंदर होगा। पास्ट में कभी भी कोई आपने एलोपैथिक medicine खाई है जिसके साइड साइड इफेक्ट्स हुए हैं उससे भी मुक्ति मिलेगी, दांत मजबूत होंगे। तो फ्रेंड्स, आपने देख ही लिया है, सुन ही लिया है कि कितने ज्यादा फायदे हैं इन तीन मसालों की को यूज करने से। तो फ्रेंड्स, इन तीन मसालों को आपको तीन महीने तक यूज करना है। तीन महीने यूज करने के बाद आपको इसके रिजल्ट बहुत अच्छे मिलेंगे।
तो इन तीनों का सबसे पहले बनाते हैं पाउडर, फिर मैं आपको बताती हूँ इसका हमें सेवन कैसे करना है। इसका सेवन बहुत ही सावधानी से करना है। तो पहले हम इन मसालों को थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लेते हैं ताकि जो इनका जो मॉइस्चराइजर है वो थोड़ा सा निकल जाए और अच्छे से ये पाउडर बन के तैयार हो। तो मैं पहले गैस ऑन कर लेती हूँ। तो गैस को करते हैं ऑन, पहन लेती हूँ। काली जीरी तो कुछ इस टाइप की होगी। अब मैं आपको क्वांटिटी बता देती हूँ। काली जीरी जो है ये मैंने पचास ग्राम ली है। जो अजवाइन ली है मैंने, अजवाइन मैंने ली है सौ ग्राम, और जो मेथी मैंने ली है वो ली है ढाई सौ ग्राम। तो फ्रेंड्स ये सेम क्वांटिटी आपको लेनी है, तभी ये पाउडर अच्छे से अच्छी क्वांटिटी में तैयार होगा। जो जो क्वांटिटी मतलब इक्वल क्वांटिटी में तैयार होगा। तो मेथी को ड्राई करेंगे हम, अजवाइन एंड काली जीरी। तो फ्रेंड जो काली जीरी है इसकी तासीर बहुत गर्म होती है, इसीलिए इस पाउडर का जो सेवन है मैक्सिमम हम विंटर्स में ही करते हैं। विंटर्स में फायदे भी होते हैं इस पाउडर को यूज करने के लिए। तो हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेते हैं। काली जीरी की मैं बता रही थी आपको, तासीर बहुत गर्म होती है। तो जब भी हमें इस पाउडर का सेवन करना है तो हमें पानी की जो क्वांटिटी है वो हमें बढ़ा देनी है। जितना ज्यादा पानी आप पी सको पी सको उतना ज्यादा आपको फायदा होगा और आपको अंदर गर्मी नहीं होगी आपकी बॉडी में। अगर आप पानी का सेवन अच्छे से नहीं करेंगे तो आपको कब्ज की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा हो सकती है। तो इसका प्रयोग बहुत सावधानी से करें और पानी का सेवन अच्छे से करें। तो तो फ्रेंड्स देखिए, हमारी जो किचन में जितने भी मसाले हैं उनसे कोई ना कोई बीमारी तो दूर होती ही है। हर बीमारी का इलाज हमारी किचन में ही मौजूद है, हम ध्यान नहीं देते, बस हम डॉक्टर्स के पास भागना शुरू कर देते हैं। ये छोटे छोटे इलाज जो हम घर पे ही कर सकते हैं बेहद फायदेमंद हैं, जिसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है।
तो ये रोस्ट होगी हल्की सी, तो इसको ठंडा होने देते हैं अब। फिर जब ठंडी हो जाएगी तो इसको हम ग्राइंडर में डाल के पाउडर बना लेंगे। तो ये मसाले ठंडे हो गए हैं, तो अब हम इनको कर लेंगे ग्राइंड। मैं ग्राइंडर जार में डाल लेती हूँ। तो अब हम इसका बना लेंगे बारीक पाउडर। तो लीजिए फ्रेंड्स, पाउडर बनके तैयार है। तो ये पाउडर बनके तैयार है फ्रेंड्स। तो अब इसका सेवन कैसे करना है, रात को सोते वक्त आपको ये छोटा स्पून सिर्फ इतनी क्वांटिटी में गर्म पानी के साथ लेना है और इसके सेवन के बाद आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। तो फ्रेंड्स आप देखें, आप इस चूर्ण के फायदे खुद महसूस करेंगे। और इसको स्टोर करके कैसे रखना है, इसको सिर्फ एक कांच के बर्तन में ही स्टोर करके रखना है। तो ये कम से कम तीन महीने तक इस चूर्ण का सेवन करें। फिर आप अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करें कि आपको इसके चूर्ण के क्या-क्या फायदे हुए हैं। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।